हेलो दोस्तों, मैं जी स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Jeet For You पर। इसमें अपन देखेंगे पाठ ग्यारह फुलवारी, कक्षा चार की एटग्रेड वर्कबुक पुस्तिका देख रहे हैं अपन, पर्यावरण अध्ययन, ठीक है ना। कौन सी देख रहे हैं? पर्यावरण अध्ययन। तो अपन ने पार्ट दस तक कंप्लीट कर लिया है। अगर आपने वो वाली वीडियो नहीं देखी तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, वहाँ से जाकर आप पूरी की पूरी वीडियो एक साथ देख सकते हैं, ठीक है ना। तो इस पाठ का नाम क्या है? फुलवारी। इसमें सबसे पहले अपन भूमिका को पढ़ेंगे, इसके बाद अपन अभ्यास के प्रश्नों को सॉल्व करेंगे, ताकि भूमिका पढ़ने से अपन को थोड़ा अच्छे से समझ में आ सके, ठीक है ना। तो चलिए अपन भूमिका को पढ़ लेते हैं। लीला और हीरा गर्मी की छुट्टी में अपने चाचा चाची के घर गए। शाम को चाचा चाची सभी बच्चों को लेकर पार्क गए। पार्क में तरह तरह के पेड़ पौधे तथा बहुत सी रंग बिरंगी अलग अलग आकार के फूल दिखे। रंग बिरंगे फूलों को देखकर खुशी के नाचने लगे और फूल तोड़ने के लिए दौड़े। उसी समय चाची ने फूलों के बीच में लगे बोर्ड जिस पर लिखा था फूल तोड़ना क्या है, मना है, दिखाया और बताया कि फूल पेड़ पौधे एवं बगीचों की शोभा बढ़ाते हैं। इसकी खुशबू हमें ताजगी और शांति देती है। फूल हमारे लिए उपयोगी, इससे माला तोरण बेड़ी बनती है, कुछ फलों की सब्जी बनती है, इत्र और गुलाब जल भी फूलों से बनता है। बच्चे सभी अपने नीचे गिरे फूलों को उठा ले, उन्हें सुखाकर शिक्षक से चर्चा करें। आज आप बगीचे में आपस में खेलें, ठीक है ना। तो अब यहाँ से अपने अपने क्या होते हैं, प्रश्न स्टार्ट होते हैं। बहुविकल्पी प्रश्न है। पहला प्रश्न क्या कहता है, सही विकल्प चुनकर लिखिए। उत्तर प्रदेश का कन्नौज जिला किसके लिए प्रसिद्ध है? तो इत्र के लिए प्रसिद्ध है। अपन इत्र पर टिक लगाकर यहाँ पर अपन इत्र लिख देंगे, ठीक है ना। इस तरह से अपन को इसको सॉल्व करना है। आगे चलिए, पेड़ों का सबसे आकर्षण भाग कहलाता है, क्या कहलाता है? फूल कहलाता है। वहां पर अपन ने फूल को लिख भी दिया है, ओके। आगे चलिए, अति लघुत्तरीय प्रश्न, बगीचे में फूलों के बीच लगी तख्ती पर क्या लिखा था? फूल तोड़ना मना है। चाची ने बताया था ना कि क्या लिखा था उस पर, फूल तोड़ना मना है, इसलिए भूमिका पढ़ना जरूरी होता है, ओके। आगे चलिए, फूलों की घाटी कहाँ है? फूलों की घाटी चमोली जिले में है। कहाँ पर है फूलों की घाटी? चमोली जिले में। आगे, मैं फूलों का राजा हूँ, कई रंगों का होता हूँ, मेरी महक मीठी मीठी होती है, कांटों से घिरा रहता हूँ। तो देखिए, गुलाब फूलों का राजा है और इसके चारों तरफ कांटे पाए जाते हैं और कई रंगों में पाए जाते हैं, जैसे लाल, नीला, काला, हर प्रकार का गुलाब पाया जाता है। आपने भी बहुत सारे रंग के देखे होंगे, ठीक है ना। आगे चलिए, यहाँ पर देखिए लघुत्तरीय प्रश्न स्टार्ट होते हैं अपने। आपके विद्यालय में फूलों का बगीचा, अपने बगीचे में रंग बिरंगे फूलों की सुरक्षा के लिए आप क्या उपाय करेंगे? देखिए, बगीचे के चारों ओर जाली लगा देंगे और साथ में बोर्ड लगाकर उसमें लिख देंगे फूल तोड़ना मना है, ओके ना। इस तरह से अपन उपाय करेंगे।
आगे, जब सर्दी में आपकी त्वचा फट जाती है तो मम्मी कौन सा घरेलू उपाय करती है, लिखिए। देखिए, सर्दी में हमारी त्वचा गुलाब की पत्तियों से रस निकालकर त्वचा में लगाती है। हमारी मम्मी क्या करती, गुलाब की पत्तियों से रस, जैसे अपन गुलाब जल अब आजकल दुकानों पर मिल जाता है तो उसको लगाती है, ठीक है ना। आगे चलिए, आज मध्याह्न भोजन में पालक, दाल, कचनार और प्याज, नींबू का सलाद आया। बताइए कौन से पौधे के भाग हैं। पालक पत्ता है, ठीक है ना। पालक किससे प्राप्त होती है, पत्तों से। नींबू क्या है, एक फल है। कचनार एक फल है। प्याज के पत्ते कहलाते हैं, ठीक है ना। प्याज फल नहीं होती, प्याज पत्ते होते हैं, ठीक है ना। आगे चलिए, इत्र क्या होता है, इसे किससे बनाता है। एक सुगंधित तरल इत्र कहलाता है, फूलों से बनता है। किससे बनता है, फूलों से बनता है, ठीक है ना। आगे चलिए, यहाँ पर दीर्घ प्रश्न दिया गया अपन को, अपनी पसंद के पांच फूलों के नाम लिखकर तालिका को पूर्ण कीजिए। फूल का नाम गुड़हल, गुलाब, कमल, गेंदा, कनेर अपन ने लिख दिया। कैसे प्राप्त हुए, गुड़हल का पेड़ होता है, गुलाब की झाड़ी होती है, कमल का भी बेल होती है, तालाबों में देखा होगा गेंद का पेड़ा होता है और कनेर का भी पेड़ होता है। साल भर लगते हैं पेड़, हाँ गुड़हल साल भर लगता है, गुलाब भी साल भर लगने लगा है, कमल साल भर नहीं लगता है, ठीक है ना। जब पानी तालाबों में एक समय पर ही लगता है वो, ठीक है ना। गेंदा भी साल भर लगता है और कनेर भी साल भर लगता है। क्या हम इनको सुगंध के पहचान सकते हैं? जी हाँ, हम इन्हें सुगंध से पहचान सकते हैं। ओके, आगे देखिए, अपन को एक चित्र दिखाया गया है, इस चित्र को बताना है कौन सी कला है और क्या-क्या इसके बारे में है। तो देखिए, डिजाइन का नाम मधुबनी, डिजाइन प्रसिद्ध है बिहार में। कहाँ बनाई जाती है, कपड़ों दीवारों पर बनाई जाती है। चित्र बनाने का उपयोग किया जाता है फूलों, पत्तियों और जामुनों से निकाला हुआ रंग है, घोल बना रहा जाता है, ठीक है ना, पानी में घोल कर बनाए जाते हैं। ओके, अब प्रोजेक्ट कार्य यहाँ पर दिया गया है। देखिए प्रोजेक्ट कार्य क्या कहता है अपना, शिक्षक दिवस पर शिक्षकों के आमंत्रण देने के लिए सूखे पत्तों की रंग बिरंगी पंखुड़ियों तथा पत्तियों को सजाकर आमंत्रण करें। तो देखिए आपको क्या करना है, एक कार्डबोर्ड लेना है ऐसे, यानी कि एक कागज लेना है, उस पर जैसे गुलाब, गेंदा की सूखी पत्तियां फेविकॉल से अपन को चिपका देनी है और उस पर लिख देना है आमंत्रण पत्र। तो इस तरह से अपना प्रोजेक्ट कार्य भी सफल हो जाएगा, ठीक है ना। तो इस वीडियो को अपन ने कंप्लीट कर लिया है। अब क्या करना है अपन को, इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है, वीडियो को लाइक करना है और चैनल को सब्सक्राइब करना है। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।